नमस्कार दोस्तों, मैं एस्ट्रोलॉजर और tarot card reader नीलम। आज हम अपने स्पेशल प्रोग्राम में बात करेंगे 2022 सन किस तरह रहेगा, किस तरह का 2022 आने वाला साल आपके लिए रहेगा, उसके बारे में हम tarot cards के माध्यम से कार्ड्स क्या बताते हैं, क्या प्रेडिक्शन करते हैं आपके भविष्य की, भविष्य के गर्भ में क्या कुछ छुपा है और ये नया साल जो आने वाला है इसके बारे में सबको उत्सुकता रहेगी किस तरह का ये साल रहेगा, आपकी फाइनेंशियल लाइफ कैसी रहेगी, आपकी मैरिड लाइफ कैसी रहेगी, इस सब की जानकारी हम कार्ड्स के माध्यम से जानेंगे। और इसके साथ ही जानेंगे कि 2021 में जिन जिन चीज़ों की कमियां रही हैं आपके जीवन में या जिन चीज़ों के लिए आप बहुत ज़्यादा परेशान रहे हैं, क्या 2022 में वो आपके सपने पूरे होंगे? तो कार्ड्स क्या कहते हैं और उनके कार्ड्स का जो भविष्य पर जो प्रेडिक्शन है, उनकी जो उनकी tarot की प्रेडिक्शंस हैं वो आपके लिए कितना सुखमय समय लेकर आएगी, उसके बारे में जानेंगे। तो आज बात करेंगे मेष राशि के बारे में। मेष राशि वाले जातकों के लिए कैसा रहेगा 2022 और 2022 में क्या-क्या नई चीज़ें आपके जीवन में आने वाली है, आइए कार्ड से पूछते हैं। तो tarot cards reading में जब भी हम अपने फ्यूचर के बारे में जानना चाहते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा कार्ड्स क्लैरिटी में बताते हैं कि किस तरह का हमारा आने वाला समय होने वाला है। कार्ड्स में जो प्रेडिक्शंस होती है वो पिक्चर्स के माध्यम से होती है, लेकिन ये चित्रों का ज्ञान बहुत हद तक आपके एस्ट्रोलॉजिकल एनालिसिस पर बेस्ड होता है और ये बताता है कि किस तरह ये जो समय है आपका रहेगा। पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर हम सब कुछ जान सकते हैं tarot cards के माध्यम से। तो जो अभी मैं देख रही हूँ मेष राशि वालों के लिए कार्ड्स निकल कर आए हैं, बहुत ही खूबसूरत कार्ड। हो सकता है कि इस साल की शुरुआत में थोड़ा सा स्वास्थ्य प्रति आपको सचेत रहना पड़े, थोड़ा स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव की स्थिति है, लेकिन बात करें धन की तो इस साल आप कोई बड़े इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इस साल अगर आप जॉब के लिए तलाश में हैं, किसी अच्छी पोजीशन की तलाश में हैं, तो उसके लिए कार्ड्स भी बहुत उम्दा आए हैं। आपको कोई अच्छी जगह पर, किसी अच्छी पोस्ट पर आपको जॉब मिल सकती है, कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कहीं से कोई बड़े पैसे अमाउंट का आपको ऑफर आ सकता है जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। बैंक बैलेंस में इजाफा होगा। अगर आपका आप कहीं अपने पैसे को संचय करने की सोच रहे हैं, डिपॉजिट करने की सोच रहे हैं, तो आपके बैंक बैलेंस में इजाफा होता इस साल दिखाई दे रहा है। बात करें आपके सहकर्मियों की, आपके सहयोगियों की, तो इस साल बहुत सारे आप देखोगे कि बहुत सारे ऐसे लोग आपके साथ जुड़ेंगे जो आपके जीवन में सहयोग करेंगे, जो आपको परेशानियों से निकालेंगे। अगर आप किसी समस्या से जूझ रहे हैं और आपको किसी की मदद नहीं मिल रही है तो ये 2022 आपको प्राकृतिक रूप से कई लोग ऐसे लेकर आएगा जो आपको हेल्पफुल रहेंगे, मददगार साबित होंगे। खास तौर पर फीमेल्स का साथ आपको बहुत अच्छे से मिलेगा।
बात करें आपके सुख साधनों की, तो इस साल आप किसी प्रकार के वाहन के क्रय विक्रय का भी जो है कार्ड संकेत दे रहे हैं, ऐसा माहौल बन रहा है तो आप ले सकते हैं, वो भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद साबित होगा। बात करें आपके कॉम्पिटिटर्स की, आपके शत्रुओं की, तो ये साल आपके शत्रुओं को हमें शांत रखेगा। और अगर आपके जीवन में अपने कॉम्पिटिटर से प्रॉब्लम आ रही है, आपका कोई कोर्ट केस मसला ऐसा चल रहा है जो आपको समस्या दे रहा है, तो ये साल काफ़ी हद तक आपके लिए राहत लेकर आने वाला है। साल के शुरुआती दिन देखेंगे आप थोड़ा सा डिसबैलेंस होगा, लेकिन साल का जो मध्यांतर और अंतिम समय रहेगा वो काफ़ी ज़्यादा उम्दा नज़र आ रहा है। यही बात करें आपके शादीशुदा लाइफ के बारे में, आपकी मैरिड लाइफ के बारे में, आपकी लव लाइफ के बारे में, तो उससे रिलेटेड जो कार्ड आए हैं वो काफ़ी उम्दा आए हैं, काफ़ी अच्छे आए हैं। तो आपकी लव लाइफ जो है, कोई अच्छा प्रपोजल, किसी अच्छे व्यक्ति के साथ संपर्क बनना, किसी मनचाहे व्यक्ति का जीवन में आना, इस तरह के कार्ड जो हैं वो बता रहे हैं। आपकी मैरिड लाइफ में थोड़ा सा अग्रेशन की वजह से आ, आ, जो चीज़ें हैं, परिस्थितियां हैं, आउट ऑफ कंट्रोल हो सकती हैं, लेकिन अगर आप अग्रेशन को होल्ड करेंगे, अपने ठीक सही संभाल कर रखेंगे, तो आपकी मैरिड लाइफ में भी प्रोग्रेस के बहुत अच्छे कार्ड्स आए हैं। अगर किसी नए मेहमान की आप वेट में हैं और चाहवान हैं, तो इस साल संतान सुख की प्राप्ति भी आपको होती दिखाई दे रही है। संतान पक्ष से आपको लाभ भी होगा। जिनके, जिन भी लोगों के बच्चे हैं और किसी हायर education को प्राप्ति के लिए उनका, उनकी कामना है, तो उसके लिए कार्ड्स भी बहुत अच्छे आए हैं। संतान संबंधी सुख या संतान से रिलेटेड कोई समस्या है तो उससे निदान मिलता दिखाई दे रहा है। अब बात करते हैं इस साल में क्या आप कहीं, जो कार्ड्स बता रहे हैं, क्या आप कहीं कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं? जी हाँ, किसी प्रकार की प्रॉपर्टी या किसी प्रकार की संपत्ति में इन्वेस्टमेंट करने के लिए कार्ड्स भी जो है वो बता रहे हैं, अच्छी कंडीशन है। लेकिन आपको साल के शुरुआत में या इन्वेस्टमेंट की शुरुआत में जो आउटपुट है वो बहुत अच्छा नहीं होगा, संतोषजनक नहीं होगा। लेकिन अगर कुछ समय देंगे, क्योंकि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के जो कार्ड्स हैं वो संकेत दे रहे हैं, अगर लॉन्ग टर्म में जाकर आप इन्वेस्टमेंट करेंगे और थोड़ा सा पेशेंस के साथ काम लेंगे तो इन्वेस्टमेंट आपको अच्छे रिजल्ट भी देगी, अच्छा आउटपुट देगी। बाज़ार की बात करें, जो लोग शेयर मार्केट में इंटरेस्टेड हैं उनके लिए ये साल भी बहुत सारी नई अपॉर्चुनिटीज़ लेकर आ, आ रहा है। लेकिन ज़रूरत है आपको सही जगह पर इन्वेस्टमेंट करने की, पूरे विवेक से काम लीजिएगा, किसी भी चीज़ में जल्दबाजी ना करें।
आगे कार्ड संकेत दे रहे हैं किसी प्रकार के धार्मिक, किसी प्रकार के स्पिरिचुअल ग्रोथ का, स्पिरिचुअल जर्नी का। हो सकता है कि आपका मन कहीं किसी धार्मिक स्थल पर जाने का हो सकता है, किसी प्रकार के धार्मिक यात्रा आपको करनी पड़-, पड़े। आपके घर में कोई एक अच्छा इवेंट भी होता इस साल दिखाई दे रहा है, कोई स्पिरिचुअल इवेंट। और अध्यात्म से जुड़े लोगों के लिए ये साल स्पिरिचुअल जर्नी के लिए बहुत ज़्यादा प्रोग्रेसिव रहने वाला है। अब बात करें हम, अ, नौकरी पेशा लोगों के लिए, तो नौकरी पेशा लोगों के लिए ये साल थोड़ा सा संघर्षपूर्ण रहेगा, लेकिन वहीं अच्छी, अ, अ, बढ़ोतरी के लिए, अच्छी जॉब में अपॉर्चुनिटीज़ के लिए, प्रमोशंस के लिए ये कार्ड्स बहुत अच्छे आए हैं। लेकिन जॉब ढूंढने वाले लोगों को साल के कुछ महीने थोड़ा सा संघर्ष करना पड़ेगा, लेकिन उसके बाद काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स, रिस्पांस मिलते दिखाई दे रहे हैं। तो ये था आज का, अ, मेष राशि का इस साल का, अ, tarot राशिफल, और इसके साथ ही हम बढ़ेंगे नेक्स्ट राशि पर। धन्यवाद।